आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक प्रेग्नेंट लेडी को बहुत सारे दर्द से गुजरना पड़ता है। इस वीडियो के अंदर दो बॉडी पार्ट के दर्द की बात की जाएगी। पहला होगा पेट के हिस्से में दर्द होना, जैसे कि पेट के लेफ्ट में दर्द होना या पेट के राइट में, पेट के ऊपर में वाले हिस्से में या पेट के नीचे वाले हिस्से में या पेट के बीचों बीच में, कौन से हिस्से में जो दर्द होता है वो होता है, और साथ ही साथ उस दर्द को हम चुटकियों में कैसे ठीक कर सकते हैं और इस दर्द का संकेत क्या है, क्या आखिर कारण है। कहीं एक ऐसा कोई है जो इस हिस्से में अगर दर्द होता है तो बहुत जल्द नॉर्मल डिलीवरी की चांसेस हो जाती है, इस तरह की भी कोई बातें हैं क्या। और साथ ही साथ एक बार हम बात करेंगे कमर में दर्द की, कमर का दर्द क्या संकेत देता है, उससे हमें आराम कैसे मिलेगा। ओवरऑल इन दोनों ही बॉडी पार्ट को इस वीडियो में कंसिडर किया गया है। मेरे पास सबसे ज़्यादा अगर दर्द की क्वेरीज आती है तो वो कमर दर्द और वो पेट के हिस्से में दर्द की आती है। तो चलिए गाइस, मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। आ, सबसे बेहतर होगा अगर हम अपने प्रेगनेंसी की जर्नी को तीन पार्ट में कंसीडर करते हैं। पहला पार्ट होगा एक से तीन महीने के बीच, दूसरा पार्ट होगा तीन से छः महीने के बीच और तीसरा पार्ट होगा छः से नौ महीने के बीच। तो हम फर्स्ट पार्ट को कंसीडर करते हैं एक से लेके तीन महीने के बीच में अगर पेट के हिस्से में दर्द होता है तो ये क्या होता है। सबसे बड़ी बात, पेट के हिस्से में मोस्टली जैसे ही आप कंसीव करते हो नाभि के निचले वाले हिस्से में दर्द होता है, वो दर्द बहुत हल्का होता है, ज़्यादा तेज़ दर्द नहीं होती है। अब ये कहना है कि कमर के हिस्से की बात किया जाए तो कमर में भी कमर के बीचों बीच में ज़्यादा दर्द की संभावना होती है, लेकिन पहला एक से तीन महीना के बीच में बहुत कम महिलाओं को कमर दर्द की समस्या होती है। अब मेरे कहने का मतलब ये चीज़ है कि जब भी आपको पेट के हिस्से में दर्द होता है आपको आराम कैसे मिलेगा। देखिए, जो एक से तीन महीने के बीच में जो आपको दर्द हो रहा है ना, उससे आराम का आप मत सोचिए, क्योंकि ये दर्द जो है ये इम्प्लांटेशन का होता है, बच्चा कंसीव होता है उसका दर्द होता है और ये दर्द ठीक नहीं हो सकता है। अगर हम यहाँ पे सेकंड पॉइंट की बात करें, तीन से लेके छः महीने की बात किया जाए तो इस समय एक प्रेग्नेंट लेडी को खुद की बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत होती है। तीन से छः महीना एक ऐसा समय आता है आपकी प्रेगनेंसी में जब आपको अपने बॉडी को सबसे ज़्यादा नोटिस करने की ज़रूरत होती है। यही वो समय होता है जब आपका पेट जो है वो धीरे-धीरे आकार लेना स्टार्ट होता है, धीरे-धीरे निकलना स्टार्ट होता है और बच्चे की ग्रोथ पहली बार स्टार्ट होती है, क्योंकि एक से तीन महीने तक बच्चे का बॉडी स्ट्रक्चर बनता है, लेकिन एक से तीन महीने तक स्ट्रक्चर बन चुका होने के बाद तीन से छः महीने के बीच बच्चा ग्रो करता है। हर बॉडी पार्ट को एक प्रॉपर न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है, तो उसके ग्रोथ के कारण क्या होता है और पेट का आकार बढ़ने के कारण महिलाओं में पेट दर्द की समस्या होती है। ज़्यादातर इस समय पेट दर्द लेफ्ट और राइट हिस्से में होता है, जब पेट जो फूलना स्टार्ट होता है इस समय में। खासकर अगर बात किया जाए कमर दर्द की, कमर दर्द अभी भी बहुत कम महिलाओं को होता है। अब एक बार हम कंसीडर करेंगे छः से लेकर नौ महीने के बीच में, इस समय क्या होता है कि पेट जो दर्द होता है पेट में, वो आपको पूरे ओवरऑल पेट में सभी जगह दर्द होने लगता है। लेफ्ट में, राइट में, नाभि के नीचे जब बच्चा हेड डाउन पोजीशन करता है बहुत ज़्यादा दर्द होता है नाभि के नीचे, पेल्विक रीजन तक बच्चा जा पहुंचता है। और पैरों की बात करें तो पैर माँ के पेट में ऊपर के हिस्से में पैर रहते हैं। पैर क्या होता है उससे बच्चे बहुत ज़्यादा हलचल कर लेते हैं क्योंकि सर नीचे जा चुका होता है पेल्विक रीजन में। ये मैं मोस्टली एट और नाइन मंथ के लिए बता रही हूँ। इस केस में क्या होता है कि पैर ऊपर रहता है, बच्चे ज़्यादा पैर को किक्स करते हैं, ज़्यादा हलचल करते हैं, तो उस टाइम एक दर्द बना रहता है पेट के हिस्से में। पेट का आकार जो है वो काफ़ी फूल चुका होता है, आपका यूट्रस का साइज़ फूलने लगता है और जो बच्चा है उसका वज़न बहुत बढ़ने लगता है। अगर बात की जाए छः से नौ महीने के बीच में सौ से डेढ़ सौ ग्राम हर वीक के हिसाब से बढ़ता है, इसलिए आपका खुद का वज़न काफ़ी बढ़ा रहता है। इस कारण से ये सब दर्द बहुत ही कॉमन है। और किसी भी दर्द, पेट दर्द की अगर बात किया जाए, नॉर्मल आपको दर्द रह रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पेट दर्द अचानक से बहुत तेज़ होने लगे तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। कई बार जब समय पूरा हो जाता है, थर्टी सिक्स हो वीक पूरा हो गया रहता है तब दर्द हो तो आप समझ सकते हैं कि वो लेबर पेन का दर्द है। कमर दर्द की अगर बात किया जाए तो कमर दर्द इस दौरान सबसे ज़्यादा होता है। कमर के हिस्से में भारीपन रहता है क्योंकि आपका खुद का वेट, बेबी का वेट बहुत ज़्यादा बढ़ा रहता है। इन दोनों ही चीज़ से आराम तभी मिलेगा जब आपको हल्का मसाज लेना है। और अगर आप चाहती हैं कि पूरी तरह से मुझे छुटकारा मिल जाए कमर दर्द और पेट दर्द से, तो वो तभी पॉसिबल है जब आपकी डिलीवरी हो जाएगी। I think guys इस वीडियो में मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे आप कमेंट कर सकती हैं। Thanks for watching. मिलती हूँ मैं आप सबसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.